तो दोस्तों ये है हमारा Digital Commentary का क्लिप्स चैनल, जहां आपको फिल्म इंडस्ट्री से एक्टर्स, राइटर्स, डायरेक्टर्स के साथ हमारे पॉडकास्ट और चैट शोज के कुछ शॉर्ट क्लिप्स और डिलीटेड कॉन्वर्सेशंस देखने को मिलेंगे। तो फटाफट से Digital Commentary clips चैनल को सब्सक्राइब कर लो।
bhojpuri फिल्म वगैरह देखते हो सर,
यार bhojpuri फिल्मों का एक्चुअली टाइम, हाँ आवेला हमरा bhojpuri बोले।
या bhojpuri बोलते हो आप? मतलब आता है? अच्छा। <laughs> क्या बात है, कमेंट में आने वाला है अरे saxena bhojpuri.
कोई गाना रिसेंटली सुना है आपने bhojpuri गाना?
आ, गाना bhojpuri का नहीं सुना, bhojpuri कंटेंट मैं देख इसलिए नहीं पाता हूँ क्योंकि उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी रहती नहीं है।
हम्म।
हम्म।
आ, मैं, मेरा ये मानना है कि ऑलवेज सी थिंग्स जो कि आपके लिए बेनिफिशियल है, है ना।
हम्म।
सर कभी एक घुटन होती है कि आप bihar से हो और bhojpuri जैसे भिखारी ठाकुर, शारदा सिन्हा, बहुत समृद्ध इतिहास रहा, लेकिन उसकी जब इमेज बन गई है ना कि bhojpuri के साथ अश्लीलता को जोड़ दिया जाता है।
हम्म। समस्या यहाँ आवेला कि जब कमर्शियलाइज कोई चीज़ हो जाला ना, अब काहे bhojpuri के साथ अश्लीलता काहे जुड़ल, ओकर मेन जड़ में जा, पहले जड़ का है, जड़ है पैसा।
हम्म। हम्म। पैसा। हम्म।
पैसा।
हम्म।
पैसा कमावे के बाद सबके।
हम्म।
अब तू अश्लीलता फैलावा जाई वो रिक्शा वाला लोग सब वो क्लास के लोग जाई या सिटी पे जाई या देखी वो, अ, गंदगी, तो पैसे नु बा हर
हम्म। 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 हम्म।
हम्म,
चीज़ के पीछे।
हम्म।
हम्म, हम्म।
जब हम सोनी में रहनी, हम्म, तो एक आदमी बोल रहे हमरा के, अ, वो, अ, कुछ बात भइल ऐसे मीटिंग जो होत रहे वहाँ पे एगो कार्यक्रम रहे, कोई प्रोग्राम पिचिंग भइल रहे, हैं, तो जे, अ, जे, अ, ये रहे अपना जे मेन डायरेक्टर रहे वो बोल रहे कि प्रेमचंद, अ, की कहानियों पर आधारित ये सीरियल है, प्रेमचंद की कहानियों पर।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अब एगो कोई नया, एगो नया, नई को, नया कोई लड़की रहे जो कि कोई न कोनो स्कूल से, कॉन्वेंट स्कूल से पढ़ उढ़ के आयल रहे। तो जब मीटिंग ख़त्म हो गई, हाँ, तो हम सुननी लिटरली ऐसे वो जब पिचिंग करे आयल रहे प्रोड्यूसर लोग, वो बाहर निकलल, हाँ, और वो लड़की बोलत या वो डायरेक्टर के कि सर प्रेमचंद का ज़रा बायोडाटा भेज दीजिएगा ना। ये लिटरली भइली, सोचो, सो
<laughs>
प्रेमचंद पता ही नहीं है,
पता ही नहीं। अब आप बताइए, अब आप बताइए कि प्रेमचंद के बारे में उसको पता नहीं था, उसने बायोडाटा मांगा प्रेमचंद का।
बायोडेटा भेज दीजिए।
इससे प्रेमचंद का महत्व या उनकी उपस्थिति या उनकी महानता
हम्म। वो नहीं कम होती,
बैड
कम नहीं होती है,
हम्म।
नहीं होते।
है ना।
हम्म।
मेरे पिताजी बहुत महान कवि थे, उनका नाम जो है वो रामधारी सिंह दिनकर जितना नहीं हो पाया, इसका ये मतलब नहीं है कि वो महान कवि नहीं थे,
लिखे नहीं है।
हम्म।
हम्म।
वो बहुत महान कवि थे मेरे पिताजी।
हम्म। हम्म।
हाँ, तो
पिताजी की लिखी हुई अगर दो चार लाइन कुछ अगर आप सुना सको ऑडियंस।
जैसे उन्होंने बोला था कि जो रात जा रही जाने दो, जो दिवस आ रहा आने दो, इस सुबह शाम के झगड़े को आपस में ही निपटाने दो, हम भूत भविष्यत वर्तमान तीनों कालों को बांधेंगे, स्वर्णिम अतीत के तट पर से स्वर वर्तमान का साधेंगे, उज्जवल भविष्य का लक्ष्य भेद करने पौरुष का तीर चले, वह पथ पावन बन जाता है जिस पथ से होकर वीर चले।
क्या बात। पटना याद आता है कभी?
पटना की सबसे अच्छी याद ये है कि मेरी मोहब्बत पटना की ही है।
अच्छा।
हाँ, जिनसे मुझे पहली बार मोहब्बत हुई थी, जो मेरा पहला प्यार थी, वो पटना की हैं। हाँ, जो हाँ हाँ बिल्कुल।
हैं। अच्छा।
और मैंने उनके साथ जो डेट किया, हाँ, वो सारी यादें हैं।
कहाँ गंगा किनारे करते थे? एनआईटी घाट, काली घाट।
नहीं, वो अपना गांधी मैदान के पास।
अच्छा, गांधी मैदान।
उसके अलावा स्कूल में मैं कभी जाता नहीं था।
किस स्कूल से थे आप?
पी एन एंग्लो स्कूल से, पी एन एंग्लो संस्कृत स्कूल,
अच्छा। अच्छा।
अच्छा।
जो कि बहुत पुराना स्कूल था, 1901 या 1902 में खुला था ये स्कूल।
अच्छा।
हम्म।
हाँ, और मैं कभी स्कूल जाता नहीं था क्योंकि मैं हमेशा किताब बेचने में बिज़ी रहता था। तो लेकिन कभी कभार ऐसे ही भूले भटके पहुंच गए, तो पता नहीं टीचर ने मेरे में क्या देखा, उन्होंने कहा कि वाद विवाद प्रतियोगिता में इस बार तुम हिस्सा लोगे। और कभी भी हमने होस्ट किया, कभी भी नहीं जीते थे।
हम्म।
हमेशा डॉन बॉस्को और ये सब अंग्रेज़ी कॉन्वेंट स्कूल वाले
हम्म।
हम्म।
आके जीत के चले जाते थे। हमारा सरकारी स्कूल था, हिंदी पाते हम तो कभी कोई जीते नहीं।
हिंदी माध्यम। हम्म।
तो चले गए हम वाद विवाद प्रतियोगिता में हिस्सा लेने, और वो पहली बार ऐसा हुआ कि हमारे स्कूल सौ साल के इतिहास में हम जीते।
हम्म।
वाओ,
आओ।
हम्म।
और हाँ, और वो बड़ा सा ट्रॉफ़ी मुझे मिला मेरी लाइफ का पहला, तो वो भी एक मुझे मेरा वो यादगार है, क्योंकि बहुत ज़्यादा अभिभूत हो गए थे हमारे स्कूल वाले सारे टीचर और सब लोग।
कांग्रेचुलेशंस।
तो वो जीतने के बाद आपकी फीमेल फैन फॉलोइंग बढ़ गई कैसे? आपका फर्स्ट?
फीमेल एक्चुअली भाई सच बताऊं आपको, फीमेल फैन फॉलोइंग का चक्कर ही कुछ कभी रहा नहीं, क्योंकि मेरे पास ना ये रोमांस के लिए, मोहब्बत करने के लिए, इन चीज़ों के लिए कभी टाइम ही नहीं रहा।
हाँ। हम्म। हम्म।
मैं हमेशा इस चक्कर में रहा कि आज खाना क्या खाएंगे, तो खाने का ही जुगाड़ करते रह गए हम तो, समझ रहे हैं आप?
हम्म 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 हम्म।
तो कहाँ से ये सब चीज़ें होती।
तो ये फर्स्ट लव जो आप बता रहे थे वो?
वो तो एक नेचुरल, क्योंकि मैं थिएटर करता था, ए, एक नाटक किया था मैंने, स्ट्रीट प्ले किया था, वहाँ पे मुझे एक लड़की से मोहब्बत हुई थी।
हम्म।
देखा, मजा आया ना? तो पूरा पॉडकास्ट देखने के लिए Digital Commentary के मेन चैनल पे जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।